हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी मज़े से होंगे। तो आज शुरू करने जा रहे हैं maharashtra board का हिंदी का बाल भारती का तीसरी इकाई का लेसन नंबर सेकंड बेमिसाल, जिसके लिखने वाले हैं डॉक्टर शेर जंग गर्ग। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत ही प्यारी कविता है, गीत है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं पढ़ लूँगी, फिर आपको इसका एक्सप्लेनेशन दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। जो कुछ भी हो बेमिसाल हो, सुलझा सुलझा हर सवाल हो, नया रंग हो नया हाल हो, नए साल में यह कमाल हो। सच्चे जीते झूठे हारे, देश जाति का रूप निखारे, सबका स्वागत करे बहारे, केवल अच्छी बातें विचारे। जो कुछ भी हो बेमिसाल हो, नए साल में यह कमाल हो। तो चलिए मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन दे देती हूँ। यहाँ पे कवि बोलने जा रहे हैं, नए साल के शुरुआत की अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं। जो नया साल आने वाला है, कवि उसके लिए बता रहे हैं कि जो कुछ भी होगा नए साल में, जो कुछ भी होगा बेमिसाल होगा। बेमिसाल का मतलब क्या है बच्चों? जिसकी कोई मिसाल ही नहीं हो, बहुत ही अच्छा। तो नया साल जो होगा वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। सुलझा सुलझा हर सवाल हो, इसका मतलब है हमारे जितने भी सवाल हैं, हमारे जितने भी डाउट्स हैं, वो सब क्लियर होने चाहिए, वो सुलझे सुलझे होने चाहिए। कोई भी हमारे मन में कोई भी कोई भी क्वेश्चन हमारे मन में नहीं होना चाहिए, कोई भी डाउट हमारे मन में नहीं होना चाहिए। नया रंग हो नया हाल हो, नए रंग मतलब नए साल में जो रंग होने चाहिए वो नए होने चाहिए, और नया हाल मतलब हाल हमारा नया हो, मतलब खुशियाँ होनी चाहिए। नए साल में हर चीज़ अच्छी होनी चाहिए और हर तरफ से सब कुछ नया नया होना चाहिए, नए रंग नया हाल, सब कुछ अच्छा होना चाहिए। नए साल में यह कमाल हो, मतलब कहने का है नया जो साल आने वाला है वो उसमें ये सब कमाल होने ही चाहिए। चलिए आगे एक्सप्लेन करती हूँ। सच्चे जीते झूठे हारे, इसका मतलब है सच्चे जो लोग हैं वो सब जीतने चाहिए और जो झूठे हैं उनकी हार होनी चाहिए। मतलब सच्चे जो है वो हमेशा जीतने चाहिए नए साल में। देश जाति का रूप निखारे, मतलब हमारे देश है, जो हमारी जाति है, उसका रूप निखरना चाहिए, मतलब हमारे देश और जाति सुंदर होनी चाहिए, उसका रूप निखरना चाहिए।
सबका स्वागत करे बहारे। इसके कहने का मतलब है सबका स्वागत बहारे करे मतलब हर एक की जीवन का स्वागत बहारे करे। इसका ये मतलब है बच्चों कि हर एक इंसान के ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ होनी चाहिए। हर इंसान की ज़िंदगी में बहारें, बहारों से इधर मतलब है खुशियाँ होनी चाहिए। केवल अच्छी बातें विचारें मतलब नए साल में हम सिर्फ केवल मतलब सिर्फ हम लोग अच्छी बातें ही विचारें, बुरे, बुरी बातें नहीं सोचें, अच्छी अच्छी सोचें। जैसे बच्चों हम लोग अच्छा अच्छा सोचेंगे नए साल के बारे में तो सब कुछ अच्छा अच्छा हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अच्छा अच्छा ही सोचें, कवि बोल रहे हैं। जो कुछ भी हो बेमिसाल हो, नए साल में यह कमाल हो। कवि यह यहाँ पे बोलना चाह रहे हैं जो कुछ भी हो, नए साल जैसा भी हो, जो कुछ भी हो बेमिसाल होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि नया साल का कोई मिसाल नहीं होना चाहिए। मतलब मिसाल नहीं होने का मतलब वो बेमिसाल मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए नया साल। और नए साल में जो कुछ भी होना चाहिए कमाल, मतलब बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छा होना चाहिए। पर क्या होगा कहना मुश्किल, मिल पाएगी कैसे मंजिल, टूटेगा या खुश होगा दिल, फिर भी सोचे चाहे हिल मिल। यहाँ पे अभी हम लोग ने पढ़ा पर क्या होगा कहना मुश्किल। अब कवि हमें यहाँ पे बता रहे हैं कि आगे नए साल में क्या होगा उसका कहना पहले से ही बहुत मुश्किल है, मतलब कठिन है। नए साल में क्या-क्या होने वाला है उसके बारे में पहले से ही बताना बहुत मुश्किल है। मिल पाएगी कैसे मंजिल, जो हम लोग सोच रहे हैं कि अच्छा अच्छा होना चाहिए वो मंजिल, हमें अपनी मंजिल जो हम लोग चाह रहे हैं वो हमें मंजिल मिल पाएगी, कैसे मिलेगी? टूटेगा या खुश होगा दिल, हमारा दिल टूटेगा मतलब हम जो सोच रहे हैं वो नहीं होगा तो हमारा दिल बच्चों टूट जाएगा। तो यहाँ पे कवि बोल रहे हैं हमारा दिल टूटेगा या खुश होगा, क्या होगा, फिर भी सोचे चाहे हिलमिल। मतलब कवि हमें यहाँ बताने चाह रहे हैं कि अगर हमारा दिल टूटेगा या हमारा दिल खुश होगा तो भी फिर भी सोचे हम लोग हिलमिल, हमें मिलजुल कर सबके साथ मिलजुल कर सोचना चाहिए। हिलमिल मतलब मिलजुल कर हमें सोचना विचारना चाहिए। जो कुछ भी हो बेमिसाल हो, नए साल में यह कमाल हो। मतलब कवि हमें यहाँ बोलना चाह रहा है कि नए साल में जो भी होगा, जो भी होगा बेमिसाल होगा, मतलब अच्छा होगा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा होगा। नए साल में यह कमाल हो मतलब नए साल में ये कमाल हो कि सब कुछ बढ़िया और सब कुछ बहुत अच्छा होना चाहिए।
हमारा यहाँ पे कविता पूरी होती है बेमिसाल। तो चलिए हम लोग आगे स्वाध्याय करते हैं। स्वाध्याय में पहला क्वेश्चन है, सुनो और सूत्र लेखन करो। इसका मतलब है सुनो मतलब लिसन, आप सुनिए, सूत्र लेखन मतलब आपको लिखना है। तो यहाँ पे आप पढ़िए, फिर आपके बड़े बड़ों की मदद से आप लिख कर देखिए, वो बड़े बोलेंगे और आपको लिखना है। पहला पढ़ते हैं सवाल, हाल, कमाल। दूसरा पढ़ते हैं हारे, निखारे, बहारे, विचारे। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, पीछे का जो वर्ड है, जैसे सवाल में ल है, हाल में ल है, कमाल में ल है, तो यहाँ पे जो है राइमिंग है, एक सरी की आवाज़ आ रही है, सवाल, हाल, कमाल। तो यहाँ पे जो पीछे का जो है वर्ड वो सेम है, तो ये राइमिंग है। उसके बाद है हारे, हारे में ए मात्रा है रे, निखारे में रे मात्रा है, बहारे में रे है, विचारे में रे, तो ये भी राइमिंग है। हारे, निखारे, बहारे, विचारे। दूसरा पढ़ते हैं सुनो और दोहराओ। सुनो मतलब सुनना है और आपको पीछे पीछे बोलना है। बेटा बेटी एक समान, यहाँ पे बता रहे हैं कि बेटा या हो या बेटी एक समान है, दोनों में कोई फर्क नहीं करना चाहिए। दूसरा, लालच बुरी बला है, मतलब लालच जो ग्रीडी होते हैं वो बुरे, मतलब वो बुरी बात है, लालच जो है बुरी बला है, मतलब बुरी बात है। तीसरा, सुंदर अक्षर एक अलंकार है, सुंदर मतलब सुंदर जो अक्षर है एक अलंकार है। चौथा, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, मतलब जवान किसान और विज्ञान की जय बोली जा रही है यहाँ पे। आगे पढ़ते हैं तीसरा क्वेश्चन, सही शब्द चुनकर वाक्य पढ़ो। यहाँ पे बच्चों देखिए, पहला है उसमें दो ऑप्शन है, यह और ये। ये यहाँ पे जो है ऑब्लिक, इसका मतलब है ये डालना है, यह डालना है या ये डालना है। तो हम लोग पहले ये पढ़ेंगे, यह ऑब्लिक ये चट्टान है। तो अभी चट्टान जो है सिंगुलर है, एक ही चट्टान है, तो चट्टान के साथ यह पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग गोला बना देंगे और यहाँ पे जो है जो जगह छूटी हुई है यहाँ पे हम लोग भर देंगे। मैंने आपके लिए पहले से ही लिख कर रखा है, यह चट्टान है, क्योंकि यहाँ पे चट्टान जो है सिंगुलर है, एक ही है, तो इसके लिए ये नहीं पड़ेगा, उसमें यह पड़ेगा, यह चट्टान है। दूसरा, वह या वे खड़ा है। अब वह, वह और वे, उसमें से वह पड़ेगा बिकॉज जो खड़ा है एक ही जना खड़ा है, तो एक जना जो सिंगुलर है उसके लिए वह पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग सेंटेंस में डालेंगे वह खड़ा है मतलब वह एक जना खड़ा है। तीसरा, यह या ये कमीज़ें हैं, कमीज़ें मतलब शर्ट, शर्ट यहाँ पे प्लूरल है क्योंकि कमीज़ें हैं, कमीज़ें का मतलब शर्ट्स है, बहुत सारी शर्ट्स है, तो बहुत सारी शर्ट्स के अंदर यह नहीं पड़ेगा, ये पड़ेगा, तो यहाँ पे डालेंगे ये कमीज़ें हैं। चौथा, वह या वे लड़कियाँ हैं। अब यहाँ पे लड़कियाँ जो है प्लूरल है, बहुत सारी लड़कियाँ हैं, तो इसके लिए वह नहीं पड़ेगा क्योंकि वह एक के साथ पड़ेगा और वे प्लूरल है, बहुतों के साथ पड़ेगा, तो इसके लिए वे लड़कियाँ हैं। आगे पढ़ते हैं चौथा क्वेश्चन, उचित शब्द बनाकर लिखो। पहला पढ़ते हैं स आ न मा। यहाँ पे आगे पीछे बच्चों वर्ड्स दिए गए, आपको एक प्रॉपर शब्द बनाना है, उचित शब्द इनको मिला के इनसे बनेगा और हम लोग बनाएंगे, वो बनाकर हमें लिखना है। मैंने आपके लिए पहले से ही लिख कर रखा है। देखिए पहले आ, यहाँ वाला आ, फिर स लेंगे, फिर मा न, आ स मान, आसमान हो जाएगा, आसमान मतलब स्काई। दूसरा गे ब या, तो इसमें से ब गिया, बगिया, बगिया मतलब बगीचा मतलब गार्डन, तो ये बगिया शब्द यहाँ पे बनेगा। तीसरा त या ता या, तो यहाँ पे मिलके या ता यात, यातायात, यात, ये देखो या ता यात, यातायात यहाँ पे शब्द बन जाएगा। उसके बाद चौथा ग ब द र, तो यहाँ पे पहले डालेंगे ब, यहाँ से लेंगे ब र ग द, बरगद, बरगद ट्री का नाम है, बरगद बन जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग सही सही शब्द लिखेंगे। आगे पढ़ते हैं पांचवा, नया साल कब मनाते हो बताओ। अब हम लोग नया साल कब मनाते हैं ये हमें बताना है। थर्टी फर्स्ट को हम लोग जब साल ख़त्म होता है तब हम लोग सुबह जनवरी में पहला नया साल मनाते हैं। जनवरी में हम लोग नया साल, जनवरी फर्स्ट को हम लोग नया साल होता है, हमारा नया साल होता है। तुमने नए साल का स्वागत कैसे किया? हमें बताना है कि नए साल का जो स्वागत है हमने कैसे किया। तो हमें अपने हिसाब से अपने मम्मी पापा को या टीचर को या फ्रेंड को बताना है कि नए साल का स्वागत हमने कैसे किया। उसके बाद है इस साल तुम्हें क्या नया करना है। जो भी तुम्हें इस साल जो आने वाला साल है, नया साल है, उसमें हम लोग पहले से ही सोच के रख देते हैं ना बच्चों कि हम लोग आने वाले साल में ये करेंगे, ये करेंगे। तो हमें यहाँ पे बताना है कि आने वाले साल में हमें क्या करना है। तो हमें अपने मम्मी पापा को या फ्रेंड्स को बताना है ना कि हम लोग अच्छे अच्छे काम करेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे, मम्मी पापा का कहना मानेंगे, और व्यायाम करेंगे अच्छा खाना खाएँगे। तो ये सब चीज़ें हमें पहले से ही सोच के रखनी है। तो बच्चों, यहाँ पे हमारा लेसन जो है बेमिसाल ख़त्म हो गया। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और bell icon को भी दबा दीजिएगा, जैसे दूसरे बच्चे भी उसका फ़ायदा उठा पाए। तो चलते हैं बच्चों, thank you, bye बच्चों।